जरूर फटेपुर में हैं लेकिन बहुत से चीज़े ऐसी है जो अपने फटेपुर के बारे में नहीं जानते और केशर आज के डेट पे चांव हूँ प कहने के लिए नहीं है इतना महंगा है और इस पूल के निर्माण में केशर से बनायग depende है रिंद रिंदे नहीं या फिर फतेश चंद नहीं जी हाँ दोस्तों जहनाबाद कस्वेश से तीन किलोमीटर दूर इस्थित रिंद नदी का प्राचीन केसर पुल अपने आप में कई रोचक कहानियों को संजोए हुए है कोड़ा जहनाबाद में इस्थित रिंद नदी के प्राचीन पुल का निर्माड आज से करीब तीन सो वर्स पूर राजा फतेश चंद वारा करवाए गया था कहा जाता है फतेश चंद जब नदी के पुल का निर्माड कार करवा रहे थे तो पानी के तेज वेग में कई बार पुल बह जा रहा था इसके बार राजा ने दर्ण निशे किया कि रिंद रिंदे नहीं या फिर फतेशचंद नहीं या तो रिंद ही रहेगी या फिर राजा फतेशचंद का नाम जी यहां दोस्तों, बताते हैं उसी दौरान एक विदेसी वैपारी सो उटों को लेकर जहनाबाद आया और यहीं पास से गुजरते हुए राजा की हवेली में पहुँचकर केसर ख़रीदने का परस्ताव रखा राजा ने नियुकार कर दिया व्यापारि ने प्रजा के समझ राजा का उपहास किया जिसे विचली थोकर राजा ने खजाने से पैसा दिलवाया और पूरी केसर पुल निर्माड के गारे में डलवा दिया तब ही से इसे केसर पुल कहा जाता है और आज हम आपको लेकर आए हैं इसी केसर पुल के पास तो इसमें टेक्स टेक्स नहीं लगा ने दिया हूए तीम टाम करने को आते ले खाजाने से पाईसा है बहले जाकि उसमें पुल में डरवा देऊ तो इसमें केसर डलवा दिया था गारे में अच्छा तब केसर का बाना हुआ है पुल है हमने भी सुना था तो केसर पुल इसी वज़े से का जाता है देखिये है गहाँदनों जाने कि जाने के लिए घहनाबाद जाने के लिए पुल है और जाने पुल व nenhum पुल से पुल को केसर पुल का जाता है महत्पूर बात ये कि कहा जाता है कि आज तक ये एक ऐसा मात्र पूल है जिसने आज तक कभी टैक्स ने दिया हमाही आ गए हाँ ये तो फिराल ये एक खुबसूरत नजारा रहा आपका फटेशन के पूल केसर पूल का और जहना बाद कि विजिट का और नेक्ट ब्लाग हम आगे आपको दिखाते हैं तो फिराल इस ब्लाग को यहीं करते हैं विराम और मिलते हैं फिर किसी अगले मोड पर तब तक आप सभी अपना ख्याल लखिएगा बहुत बहुत धन्यवाद